हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जो कि आप ना कभी देखे होंगे और ना ही सुने होंगे। यूट्यूब पे तो बिल्कुल भी नहीं मिलेगा ये रेसिपी। बहुत टेस्टी और यमी बनने वाले हैं और अगर बच्चों के टिफ़िन में ये देंगे तो वो भी बहुत खुश हो जाते हैं और बहुत अच्छे से खाएँगे। तो चलिए आज हम ये रेसिपी बनाते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए? आटा। ये गेहूँ का आटा है। और गेहूँ का आटा में डालने के लिए हमें चाहिए, ये है बना हुआ दाल, जो कि हमने दोपहर में बनाए थे। तो दोपहर को बनाते हैं तो वो बच जाता है। तो बचने के बाद क्या होता है, या तो हम फेंक देते हैं, नहीं तो वो ख़राब हो जाता है। तो अब से ऐसा नहीं होने वाला है। तो हमने थोड़ा सा दाल को गर्म कर दिया है और इसमें डालने के लिए हमें चाहिए मिर्ची। अगर आप बच्चे के टिफ़िन के लिए बना रहे हैं तो मिर्ची ना डालें, कम ही आधा डालें या डालें ही नहीं। और एक प्याज, धनिया पत्ता थोड़ा मैं ज़्यादा ले रही हूँ। तो अब हमें क्या करना है करना है ये सार जितना है प्याज, धनिया पत्ता, मिर्ची सबको हम इसमें डाल के अच्छे से पहले इसको हम मिक्स कर लेंगे। नमक नहीं डालें, अगर आपको लगे कि हम नमक दाल में कम है तो ही आप नमक डालें इसमें, नहीं तो नमक नहीं डालें। इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा थोड़ा ये डालते हुए इसको अच्छे से हम आटा लगा लेंगे। इस तरह से करते हुए आटा को हम लगा लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने आटा इस तरह से लगा लिया है, एकदम सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, गैस ऑन करके हमने तवा को गैस पे डाल दिया है। तो जब तक मेरा तवा गर्म हो रहा है तब तक हम क्या करेंगे, इसको बेलेंगे। अब हमें क्या करना है, इस पर आटा इस तरह से फैला लेना है और फैलाने के बाद इसको इस पर डाल के और हम इसका छोटा-छोटा पेड़ा बना लेंगे इस तरह से। इस तरह से सारे को हम बना लेंगे। तो हमने इस तरह से बना लिया है। अब इसको हम इस तरह से राउंड करते हुए आटा में इस तरह से लपेट के और तब इसको हम राउंड शेप में बेल लेंगे।
ये खाने में सच में बहुत अच्छा लगता है तो इसको तो एक बार ट्राई ज़रूर ही करना चाहिए आपको। देखिए, हो गया ना? कितना अच्छा देखने में लग रहा है। तो हम जितना मेरे पास है पराठा, हम सबको इसी तरह से बेल लेंगे, उसके बाद हम इसको पकाएँगे। अब देख सकते हैं हम सारे को हम इस तरह से बेल लिए हैं। अब हमें क्या करना है? तो मेरा तवा गरम हो चुका है। अब हम इसे डालेंगे इस पर और अच्छे से इसको हम सेकेंगे। पहले एक साइड से थोड़ा सा हम होने देंगे, उसके बाद हम इसको पलटेंगे। एक साइड से हो चुका है तो अब हम इसको इस तरह से पलट देंगे और इसमें तेल लगा देंगे। आप चाहे तो आप घी लगा के भी बना सकते हैं, बटर लगा के भी बना सकते हैं, आपको जो पसंद है वो लगा के आप इसको बनाइए। और इस तरह से लगा के हम इसको अच्छे से सेक लेना है। देख सकते हैं ये हो चुका है। हमने इसको दोनों साइड से अच्छे से इस तरह से हमने सेक लिया है। और जितना मेरे साथ ये पराठा है सबको हम इसी तरह से सेक लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा और यमी देखने में लग रहा है। सोचिए ये खाने में कितना अच्छा लगेगा। तो इसको एक बार ज़रूर आप बनाइए और ट्राई कीजिए और हमें भी बताइए कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी, ताकि मैं इससे भी अच्छी अच्छी रेसिपी लेके आपके लिए आऊँ। तो तब तक के लिए बाय।